मन की आँखों से हर पल ही तुझको देखूँ, मन की आँखों से हर पल ही तुझको देखूँ। बाबा खड़े हैं पास मेरे, दिल से दुआएँ मांगू। बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे बाबा मेरे। मन की आँखों से हर पल ही तुझको देखूँ, मन की आँखों से हर पल ही तुझको देखूँ।
आज आप सभी ने बाप दादा के श्रीमत को प्रैक्टिकल में लाया। बाप दादा ने यही कहा था कि अपने व्यर्थ संकल्प समाप्त करो। तो आज उस व्यर्थ संकल्प की समाप्ति की आहुति आप सबने डाली। तो आहुति जब आप सबने डाली, जो चीज दे दी जाती है वो किसकी हो जाती है? दूसरे की हो जाती। हमने दे दी तो अगर मानो फिर आपके पास वापस आ जाए तो क्या करेंगे? तो कभी भी व्यर्थ संकल्प आवे भी तो एक तो ये सोचना कि दी हुई चीज वापस यूज करना, दूसरे की चीज आप यूज करो तो आपको क्या समझा जाएगा? तो मैंने बाबा को दे दी, इसलिए मैं यूज नहीं कर सकती इसको। जिस समय उस व्यर्थ बात का फोर्स होता है हमारे अंदर, बार-बार याद आ जाती है, तो हम क्या करें उस समय? तो उस समय की बात जो है, दो तीन विधि है जिससे आप उस पुराने दी हुई चीज को फिर से वापस कर लो।
एक तो आपको जब व्यर्थ संकल्प ज़ोर से चलते हैं तो मनन शक्ति जो मुरली बाबा चलाते हैं ना, अमृत वेले या क्लास में आप मुरली तो सुनते हो तो उनमें समझो वरदान है। वरदान तो याद पड़ सकता है, तीन पेज की मुरली में सारी पॉइंट्स याद नहीं भी रह सकती है, लेकिन वरदान जो होता है वो विशेष होता है। तो वरदान को अंडरलाइन अगर आप करते होंगे अच्छा वरदान भी नहीं समझो याद रहता है तो स्लोगन आधी लाइन का होता है, उसी आधी लाइन तो याद रह सकती है ना, तो उसके मनन करो, ऐसे नहीं सिर्फ़ रिपीट करो। बाबा ने कहा अहंकार नहीं करना है, स्वमान में रहना है। अच्छा, ये मैंने रिपीट तो किया, लेकिन अवमान किसको कहा जाता है? अवमान क्या-क्या नुकसान करता है? अगर अवमान नहीं है, स्वमान है, तो स्वमान में स्थित होने से हमारी क्या अनुभूति होती है और कैसे स्वमान में मैं स्थित रहूँ, इस क्वेश्चन से सोच सोच के मनन करो तो क्या होगा। मनन है शुभ संकल्प और आपके है व्यर्थ संकल्प, तो शुभ संकल्प जो है वो आपकी जगह भर देगा। वैसे एक विधि ये है, दूसरी विधि ये है कि आपने अनुभव किया होगा, कोई भी आप मुरली पढ़ो, भाषण सुनो, क्लास सुनो, तो मेजॉरिटी क्या होता है, पॉइंट भूल जाती है, लेकिन कहानी कभी नहीं भूलती है। कोई भी कहानी आप सुनेंगे ना, तो कहानी आपको एक साल के बाद भी याद करेंगे, जल्दी आएँगी। पॉइंट को भूल सकती हो, कहानी नहीं भूलती है, जल्दी सहज याद आ जाती है। तो उस समय, जिस समय मनन से भी मेरी चेंज नहीं होता है व्यर्थ संकल्प, उस समय फिर आप कौन सी कहानी याद करेंगे? आप अपने जीवन में आपका जब भ्रमण जन्म हुआ ना, तो आपके जीवन की कहानी थी ना, पहले आए आप सेंटर देखा, क्या अच्छा लगा, बहनें अच्छी लगी, प्यार अच्छा लगा, ज्ञान अच्छा लगा, ज्ञान की कौन सी पॉइंट अच्छी लगी। कोई कहता है मुझे सर्कल बहुत अच्छा लगा, कोई कहते हैं वृक्ष बड़ा अच्छा लगा, कोई कहते हैं बाबा ही अच्छा लगा बहुत, कोई कहते हैं बहनों का प्यार अच्छा लगा। कोई ना कोई आपके जीवन की कहानी होगी। तो ऐसी कोई अपने जीवन की अच्छी अच्छी कहानियां आपके जीवन में हुई हो, वो कहानी आप याद करो। वो तो सहज आ जाएँगी ना कहानी याद। तो कहानी में बुद्धि उस तरफ़ चली जाएँगी ना तो आपके व्यर्थ संकल्प जो है वो स्लो हो जाएँगे और वो ते, तेज हो जाएँगे। इसी रीति से कभी कभी ऐसे भी होता है कि प्यार ऐसी चीज होती है, प्यार की बातें जो होती है ना, प्यार की बातें भी जल्दी याद आती है, प्रैक्टिकल प्यार के अनुभूति की। एक होता है प्यार का नॉलेज, भाई बाबा है, सर्वशक्तिवान है, बाप भी है, शिक्षक भी है, सतगुरु भी है। एक है नॉलेज के आधार से हमने बाबा को जाना और प्यार की नॉलेज मेरे बुद्धि में इमर्ज हो। एक होता है प्रैक्टिकल, आपने जीवन में कभी भी किसी द्वारा भी, दृष्टि द्वारा, बाबा द्वारा या कोई बहन से मिलने से बाबा की प्यार की अनुभूति हुई हो, तो ऐसी प्यार की अनुभूति कोई भी आपके जीवन में होगी जरूर। मैं समझती हूँ ये तो सभी को होती ही है, और यहाँ तो है ही प्यार का आधार, बाबा से प्यार ही होता है। तो वो प्यार की कहानी अपनी, वो सीन याद करो, क्या था, कैसे बैठे थे, कैसे गए, फिर कैसे वो हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, ये स्टोरी अपनी याद करो। तो इसी रीति से, इस विधि से आप अपने, अगर गलती से आ भी जाए, गलती से आएँगे, अभी तो मैंने दे दिया तो अभी गलती से आएँगे, हमारे नहीं है ना, गलती से मानो कोई आ भी जावे तो उसको अंदर थोड़ी आने देंगे आप। मानो आप लाक कर दिया भाई ये नहीं आवे कोई, और कोई आवे तो आप क्या करेंगे? कोई काम का नहीं है आपके तो आप क्या करेंगे? उसको अंदर थोड़ी आने देंगे। तो इसी रीति से आप अपने व्यर्थ संकल्पों को ऐसे खत्म कर देना।